एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। हम इसको वेरीफाई करना है कि ये इसके इक्वल है। ये भी एक फार्मूला है हमारे पास, आ, हमें बाद में याद करना पड़ेगा। अभी हम देखते हैं इसको वेरीफाई कैसे करते हैं। We know that, हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि इसका, हमने इसका क्यूब वाला फार्मूला याद कर रखा है। क्यूब वाला कौन सा, x plus Y का होल क्यूब। इसका एक फार्मूला होता है x cube plus y cube plus में थ्री एक्स वाई ब्रैकेट में एक्स प्लस वाई। हमें ये निकालना है, देखो x cube plus y cube ये निकालना है, तो इन दोनों को यहीं छोड़ देते हैं, बाकी सबको इस साइड ले आते हैं। इन सबको उठा के कहाँ ले आते हैं, इसके इक्वल के इस साइड ले आते हैं, क्योंकि हमें ये निकालना है। देखो ये हमें वेरीफाई करना है, तो हम इसको यहाँ ले आते हैं। हम क्या करेंगे यहाँ पे x plus Y का होल क्यूब, इसको उठा के ये माइनस में, ये पूरा का पूरा यहाँ आ रहा है, तो माइनस में थ्री एक्स वाई ब्रैकेट में x plus y x cube plus y cube, ये वाला जो है ये इधर ही बच गया। अच्छा ये माइनस में आएगा, आपका सोचोगे कि ये, क्योंकि ये इसके साथ ये पूरा नंबर है, क्योंकि पूरा मल्टीप्लाई हो रहा है ना, ये ये पूरा एक नंबर है, तो ये एक ही बार में इधर आ गया। आप ये नहीं कि ये माइनस में आएगा, क्योंकि ये पूरा एक ही नंबर आया, क्योंकि इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, एक ही बार में उठ के इधर आ रखा है ये, ठीक है। अब इसमें से कॉमन आ रहा है हमारे पास, क्या कॉमन आ रहा है, एक्स प्लस वाई कॉमन आ रहा है, एक्स प्लस वाई कॉमन आ गया, तो यहाँ पे क्या बच गया, इसमें देखो एक्स प्लस वाई इसमें भी है, एक्स प्लस वाई इसमें भी है, तो मैंने क्या एक्स प्लस वाई कॉमन ले लिया, तो यहाँ क्या बच गया एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, क्योंकि थ्री लिखा है, तो यहाँ पे एक बार कॉमन आ गया, तो यहाँ पे टू बच गया, यहाँ से तो ये निकल गया, यहाँ पे क्या बचा माइनस में थ्री एक्स वाई, यहाँ पे एक्स क्यूब प्लस में वाई क्यूब, ठीक है। इसमें देखते हैं हम लोग एक्स प्लस वाई, ये क्या फार्मूला है, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, ये होता है ना formula, x square plus y square plus में टू एक्स वाई, ये वाला फार्मूला इसका होता है। यहाँ क्या बच गया एक्स क्यूब प्लस में वाई क्यूब। अच्छा अब यहाँ पे देखेंगे ये एक्स वाई ये है, टू एक्स वाई प्लस का है, माइनस में थ्री एक्स वाई, इसमें से ये माइनस हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे एक्स, एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर माइनस में एक्स वाई, ये हमारे पास माइनस कर दिया हमने। अब इसको देखो ये हमारे पास आ गया वही चीज है, बस इसको अरेंज कर देंगे, इसको आगे पीछे लिखा है इन्होंने बस और कुछ नहीं। तो हो जाएगा एक्स प्लस वाई, यहाँ हो जाएगा क्या एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स वाई प्लस में वाई स्क्वायर, बस आगे पीछे लिख दिया हमने और कुछ नहीं करा इसको। ये हमारा वेरीफाई हो गया, हैंस प्रूव। ये हमें देखो वेरीफाई करना था, ये इसके इक्वल करना था, ये हमने वेरीफाई कर दिया, तो हैंस प्रूव हो गया, वेरीफाई हो गया।
इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में भी देखो ये लिखा है, ये चीज है। तो हम एक माइनस वाला फार्मूला जानते हैं इसके अंदर, फिर से हम लिखेंगे वी नो दैट, हम क्या जानते हैं कि x प्लस, सॉरी माइनस का लगाते हैं ना, x माइनस वाई का होल क्यूब, क्योंकि माइनस वाला हमें फार्मूला चाहिए तो माइनस में मिलेगा। X माइनस वाई का होल क्यूब क्या होता है, एक्स क्यूब माइनस में वाई क्यूब माइनस में थ्री एक्स वाई ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई, ये फार्मूला था हमारे पास। अब हमें ये निकालना है, देखो ये x cube plus y cube हमें ये पता करना है, तो हम इसको यहाँ ले आते हैं। ये हो गया एक्स माइनस वाई का होल क्यूब, ये देखो माइनस है तो जाके आ जाएगा प्लस में थ्री एक्स वाई ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई, हो गया एक्स क्यूब माइनस में वाई क्यूब। ये देखो ये ऐसी कैसी आ गया, ये ये हिस्सा ये जो है ये वाला, ये तो ऐसी के इधर लिख दिया मैंने, ठीक है, x cube minus y cube equal के इधर ही रहा। ये जो था ये वाला हिस्सा ये उठ के इधर आ गया है, तो माइनस में था तो प्लस आ गया, ये एक, एक ही बार में एक ही नंबर आया, तो ये वाला जो माइनस था ये प्लस में बदल गया, ये नहीं बदलेगा क्योंकि एक ही नंबर है ये पूरा, ये पूरा एक ही नंबर एक ही बार में उठ के आया है इसके साथ, ठीक है, क्योंकि मतलब एक ही बार में आया ना ऐसे करके उठ के, तो आप इसको ये माइनस का माइनस ही रहेगा, ये नहीं आएगा, इसके आगे जो साइन लगा था वो बदल जाएगा, ठीक है। अब इसमें से कॉमन आ रहा है, क्या आ रहा है, एक्स माइनस वाई का नहीं होल स्क्वायर नहीं, एक ही कॉमन आ रहा है, एक्स माइनस वाई कॉमन आ रहा है। यहाँ क्या बच गया, एक्स माइनस वाई की पावर टू प्लस में three x y, x cube plus y cube, यहाँ बच गया एक्स माइनस वाई, यहाँ क्या बच गया एक्स ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस में टू ए बी यानी x y, x x square plus y square minus में टू एक्स वाई, यहाँ पे क्या बच गया प्लस में थ्री एक्स वाई, यहाँ गया एक्स क्यूब माइनस में वाई क्यूब, ये गया एक्स माइनस वाई, ये क्या हो गया एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, ये टू एक्स वाई माइनस का है ये प्लस का है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस का एक्स वाई, क्योंकि टू थ्री में से टू गया वन आ गया ना, एक्स क्यूब माइनस में वाई क्यूब। अब हमारे पास क्या है यहाँ पे इसको अरेंज कर रखा है बस खाली, ये लिखा है ऐसी सेम वही तो आंसर आ गया, इसको सिर्फ अरेंज करके रखा हुआ है, x minus y x square plus में एक्स वाई प्लस में वाई स्क्वायर इक्वल टू में एक्स क्यूब वाई क्यूब, ये हमारा हैंस प्रूव हो गया, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम हो कैसी भी हो कमेंट बॉक्स में लिख के आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया है। अब क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं अगले वीडियो में।